आज दिन शुक्रवार को श्री भागी रथी इंटर कॉलेज ब्रिजगाट में राष्ट्रिय किशोर स्वास्थ्य मंच का कार्यक्रम आयोजित किया गया जिसमें किशोर व किशोरियों में होने वाले हॉमोन चेंजिंग व स्वास्थ्य के बारे में विस्तार पूर्वक बताया गया तथा बच्चों द्वारा भिन भिन प्रकार की प्रतियों गिताएं सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन्दी किया गया जिसमें बच्चों को ट्रॉफी वा मैडल देकर सम्मानित किया गया तथा सम्मानित पदाधिकारियों को प्रधनाचार्य द्वारा सम्मानित पत्र दे कर स्वागत किया गया डॉक्टर मयंग चौधरी स्वास्थय विभाग द्वारा सम्मानित सभी टीचरों को मैडल व सर्टिफिकेट दे कर सम्मानित किया गया ICDS विभाग द्वारा को पोशन को दूर करने के लिए स्टॉल भी लगाए गए डॉप्टर सुरेंद्र चोहान ने बच्चों को अच्छी शिक्षाव टीचरों के सम्मान के बारे में बताया कि बच्चों से प्रेरनाली की बच्चे अध्यापकों वह अपने माता-पिता का सम्मान करेंगे और बच्चों को बताया कि जो मार्ग दर्शन आपको अध्यापक कराएंगे जिंदगी में आपको कोई नहीं करा सकता डॉक्टर मयंद चौदरी स्वास्थ्य विभाग ने बताया कि बच्चों को होमोनस या अन्य बीमारी से संबंधित किसी प्रकार की कोई परेशानी होती है तो वह प्रिंसिपल आफिस से उनका कांटेक्ट नंबर पर संपर्क कर ले भारत की रफ्तार 24 के लिए संदीप कुमार की रिपोर्ट पर रहिए जो यह मान दर्षन कर सकते हैं वो कोई नहीं कर सकता है जिंदगी में आप चाहिए कितनी भी बड़े मज्या है अध्याप्पप घ्र बीकें तो द्यान रखे तो भी तो जिस नहीं सब्सक्राइब करेंगे अगर किसी को भी है इसू है या कि परेशानी होती है तो आप अपनी डॉक्ट्साब से इनका नंबर ले सकते हैं अगर फिर भी कहीं परेशानी आती है तो मैं अपना नंबर नहीं चोड़ के जा रहा हूं सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब करेंगे इसमें हमने 10 साल साल के जो बच्चे हैं उनको किसोवर स्वास्त और मांसिक स्वास्त से संबंदित हमें तो सर यह आगे भी आरेकर्म ऐसे चलते रहेंगे यह साल खुरकरम होते हैं और इसके लावा हमारी टीमें बच्चों को दवाईयां गोलियों के लिए और आपर आयरेंग की परकारती गोलियां या क्यूडों से संबंदित गोलियां भी प्रवाइट की गई हैं इसके लाव प्रवाइट की